नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर आज की एंक में हम बात करेंगे हतेली के फिंगर्स में पाए जाने बाले कुछी विसेश चिन्नों के संबंद में हम अक्सर देखते हैं कि हमारे फिंगर्स में इस पर्व पर यह जो पर्थम पर्व है यहां से यहां तक यह पर्थम पर्व होता है इस पर्थम पर्व पर जब हम ध्यान से देखते हैं तो काफी सुक्षम सुक्षम और आपको छुटी छुटी रेखाएं यहां देखने को मिलेगी, यह रेखाएं कुछ इस प्रकार की हो सकती है, कभी कभी यह इस प्रकार की भी होती है, कभी यह इस प्रकार की भी आपको दिखेगी, तो अलग-अलग फिंगर में अलग-अलग परकार के आपको रेखाये और डिजाइंस दिख सकती है सामुद्रिक सास्तर में हतेली के परतेख परब परतेख चिन्न के सम् Calvin में काफी बिश्तरित तरीके से बताया गया है आखिर क्या ये चिन्न कहना क्या चाहते है ऐसे तो कहा गया है कि दसो अंगली में आपके दसो अंगली में यदि चक्र बना हो तो ऐसे लोग चक्र बरती समराठ होते हैं हलांकि practically हमने जो देखा है ये दसो अंगली में मिलना संभव नहीं है सायद ही किसी बेक्ती को के हथेली में मिल जाए दो चार छे की संख्या में ये मैक्सीमम होते हैं तो दसो अंगली अर्थात वो राजा और राजा बरतमान समय में राजा वही है जिसके पास धन संपत्ति की परिपुर्नता है साथ में उसका स्वास्त अच्छा है फैमली अच्छे है तो वो परतमान समय में राजा कालाता है तो हम बात करें कि यदि वो आपके अंगुठे पर बनता है हो सकता है कि आपके थम पर जो चिन बन रहा हो कुछ इस परकार से बनता हो मैं इस चिन्न को थोड़ा सा आपको बताना का प्रियास करता हूँ कि आपके अंगुठे पर माल लिया जाए ये आपका अंगुठा है ये देखे ये माल लिया जाए आपका अंगुठा है ये ये आपका थंब और ये आपका पर्थंपर्व मैं पर्थम पर्व की बात कर रहा हूँ, यहां से यहां तक पर्थम पर्व कालाता है, और इस पर आप देखते हैं कि इस परकार से रिंग नुमा, यह जो चक्र बनता है, एक चक्र का रथात होता है, गोलाकार आकिर्ती, यह आकिर्ती इस परकार से इस परकार से बढ़ती जा जीवन में सुकृ आपके जीवन में जो सुक होती है भौतिक सुख सुविधा जितनी भी होती है चाए वो अच्छा रहन सहन हो खान पान हो सुख सुविधा हो मनरंजन हो वो सारा सुक्र देता है फैमिली का सुख हो परिवारी सुख वो सुक्र देता है तो यह चिन आपके अमूठे में है तो स यही चिन्न यदि आपके तरजनी पर बन जाए यह तरजनी है आपका जिसे हम गुरू की उंगली भी काते हैं या ब्रस्पति के उंगली या इंडेक्स फिंगर काते हैं माल लिया जा यहां चक्र बन रहा है इसी प्रकार की आकिरती आप देख रहे हैं कि यहां द्रिश्टी प्रवत की स्थिति भी अच्छी होती है और यह चक्र इस प्रवत के गुर्ण को बढ़ा देता है गुरू ज्ञान का प्रतिक है गुरू समाज में एक तरह से प्रतिश्था का प्रतिश्था प्रतिश्था मान समान गुरू से देखते हैं अध्यात्मिक नौलेज, शिक्ष ग्यान ये सारा गुरू देता है साथ में राजनितिक सफलता गौर्ण्मेंट स्क्टर से जुड़ कर वर्क करना ये सारा चीज गुरू देता है तो यहां पर चक्र बनना इसके गुन को बढ़ा देगा बिरश्पति के सभी गुनों को बढ़ा देगा गुरू बिरश्पति के अर्था सात्विक गुन को ये काफी बढ़ा देगा और यदि ये चक्र आपके हो सकता है इस पर बन जाए ये जो फिंगर है आपकी सनी पर बन जाए तो सनी क्या है कर्म का छेतर है तो यहां कर्म बढ़ जाएगा भागी का छेतर है भागी बढ़ जाएगा अर्थात धन कमाने की परविर्ती, अच्छे बिजनस, गंभीरता, सांथ हो के उवर्क करना, ये सारी चीजें सनी बढ़ा देगा, परन्तु एक ही बेक्ती के अंगूठे, तरजनी, ये सारी उमलियों पर चक्र मिलना करीब करीब नामूंकिन सा है, नहीं मिलता है, हाँ कोई बेक्ती मिल सकता है, ऐसा नहीं की नहीं मिलता है, मिलता है, हो सकता है कि आपके 10 फिंगर मिलाके, 7, 8 में ये हो सकते हैं, मेक्सिमम हो, चक्र की संक्या जितनी बढ़ेगी, बुद्ध पर आ जाती है, तो बुद्ध ब्यपारी कतिविधी को दिखलाता है, बुद्ध मैनेज को दिखलाता है कारी करने कराने की चमता लोगों से किस प्रकार से work लेना है समझाना है management किस प्रकार से करना ये बुद्ध देता है तो बुद्ध में चकर हो साथ में सनी पर भी चकर हो तो ऐसे ब्यक्ति बड़े बैपारी मिलेंगे आपको आपके कनिष्टका पर चक्र है और आपके सनी मिडिल फिंगर पर चक्र बना है तो यह धन संपत्ति और यह Management दोनों मिलाकर एक बैपारिक combination मनाता है, बैवसाइक रूप से ऐसे बेक्ति काफी सफल मिलेंगे जिनके little finger और middle finger पर चक्र बना तो यह combination इसी प्रकार से work करता है आपके सुरी पर यदि चक्र बना है तो ऐसे बेक्ति का नाम बहुत ज़ादा होगा, ब्रांड होगा नाम होगा, लोग दूर दूर तक जानेंगे इनके किसी बिसेश कर्म या कला के कारण इन्हें लोग दूर दूर तक जानेंगे, यदि सुरी पर बनता है दोसों अंगले में बनता है तो ऐसे लोग चक्रवर्ती समराट कहलापे हैं अर्थात उनके जीवन में सभी सुक सुविधाएं होती है नंबर अफ चक्र आपके दसों फिंगर दाएं बाएं दोनों मिला के जितनी अधीक बढ़ेगी आपके जीवन में इस्थिर्ता उतनी अधीक रहेगी धन संपत्ती की परिपूर्णता रहेगी आपके अंदर में मान लिया जाए गुरु पर है तो गुरु से संबंदित पद परतिष्ठा मिल जाएगा सनी पर है तो धन मिल जाएगा बुद्ध पर है तो बैपारी गदिविधी बड़े परतिष्ठान हो जाएगे आपके बैपारी गतिविदी बढ़ जाएगे, सुरी पर है तो आपका नाम बढ़ जाएगा और सुक्र यहां अंगूठे पर बना है तो सुक्र सुविदाएं बढ़ जाएगी तो यह तो हो गए हमारे चक्र के परन्तु सभी अंगली पर चक्र नहीं है बहुत फिंगर पर आप देखेंगे तो कुछ इस परकार के भी चिन्न आपको मिलेंगे यह देख लीजे आप देखें तो कुछ मान लिया जाएगे एक छोटा सा यह मिलेगा लंबा जैसा और आपको लगे है कि सारी रेखाएं कुछ इस परकार से इस परकार से इसे घेरते हुए ये निर्मान कर रही है ये इस परकार से इस चिन्न को सास्त्र में संख का चिन्न कहा गया जिसमें ऐसा लगेगा कि आगे का बाग नुकीला है और ये चारों तरप इस परकार से इस परकार से राउंड से बढ़ते जा रहा है जो आप चिन्न ये देख रहे हैं ये सेम चिन्न है इसे कहा गया संख का चिन्न इसके तुल्ला में कम होता है अर्थात आपके फिंगर पे अधिक चक्र है तो ये अधिक सुब है और यदि संख अधिक बना हुआ है तो ये सामान नीश्य सा सुब है मतलब बहुत अधिक नहीं है लेकिन ये नुक्षान नहीं पहुचाता परवतों की छमता को घटाता नहीं है और उसको बनाए रखता है तो ये सामान यवस्था में सुब है ये विशेश सुब है अब आपको देखना है कि कितने फिंगर में संख बने है कितने फिंगर में चक्र बने है संख की संख अधिक है यह अधिक सूभ है, चकर की संख्या अधिक है, तो सामान नीमे सूख है, मतलब ना उपर के अस्तर पे हैं, ना नीचे के अस्तर पे हैं, आप मध्यम बरगी जीवन जी सकते हैं, परन्तु कई बार देखते हैं कि कुछ अलग परकार का भी हमें चिन्न देखने को मिलता है, उस इसे सीप कहा गया है, सास्तर में इसे सीप का चिन्न कहा जापा है, इसकी कोई सर्टेन आकिरती नहीं होती है, ये केवल इस परकार से इस परकार से आपको दिखेगा कि हाँ ये रेखाए मिल रही है, ना ही ये गोल है, ना ही चक्र है इस परकार से, तो इस परकार का चिन्न मा इसको कहा गया है सीप का चिन और यह चिन सामुद्रिक सास्त्र के अनुसार सुब नहीं है मतलब इस परकार के चिन का बढ़मा मतलब कि आपके दसों फिंगर में मिलाकर यदि सीप की संख्या अधिक है तो ऐसे लोग सामान ये साथ जीवन जीते है ये परबत के गुन को घटा देता यदि यह चिन या यह चिन जो सीप का है यहां गुरू पर बन जाएगा तो गुरू के गुन को घटा देगा ऐसे बेक्ती के जीवन में कोई पर्तिष्ठा नहीं होगी कोई पद नहीं होगा ना ही अध्यात्मिक अभिरूची होगी ना ही इनके पास नॉलेज होगा बस यो ही जीवन को जीएंगे यह चिन्न गृुपर है तो गृुपर के गुन को घटा देगा यह चिन्य यदि सनी पर है तो कर्म हीन कर देगा बेगती को किसी कारी में मन नहीं लगेगा कोई कारी ही नहीं करेंगे बस ऐसे ही दिन चलता चलेगा सुरी पर है तो सुरी के गुन को घटा देगा अर्थात इसका कहीं कोई भी ऐसा कारी इनके जीबन में नहीं होगा कि लोग इसको नाम से जानेंगे कि फलाना बेखती है बुद्ध पे होगा तो मेनेजमेंट के गुन नहीं होगे बैपारी गुन नहीं होगे किसी कारी को करने में मन नहीं लगेगा तो सीप की संख्या यदि आपके फिंगर पर बढ़ रही है तो ये सुभचिन नहीं है ऐसे लोग सामान इसा जीबन जीते हैं बिल्कुल साधारन जीबन जीते हैं परिश्रम करते हैं काम करते हैं और खाना खाके सो जाते हैं इनके जीबन में ना ही कोई उत्सा नहीं रहती है चुकि गुरू का क्या काम है यहां बना है तो गुरू आपके अंदर की इक्छाओं को बलवान बनाता है अब यह चिन्न है तो यह इक्छाओं को सोचने ही नहीं देगा इक्छा को बढ़ने नहीं देगा तो इक्छाई उत्पन नहीं होगी तो लोग कारी क्या करेगा तो यह चिन्न क्या है गुरू पे बन गया तो गुरू के गुन को दवा दिया मन में कोई इक्छा नहीं कोई महत्वा कांचा नहीं बढ़ा करने की चाह नहीं सनी पर बढ़ गया तो कोई भी कारी करने की इक्षा नहीं होती है कर्म करने की इक्षा नहीं भागी ऐसे ही कम हो जाएगा तो सीप का चिन बिलकुल सुभ नहीं माना जाता है हाँ आपके 10 फिंगर है तो हो सकता है कि सीप के चिन आपके फिंगर पर 2-3 अवस्य हो जाए परंतु 2 से संख्या यदि बढ़ती है तो ये आपके लिए एक इसका ये नकारात्मक परभाव है कि कहीं न कहीं आपके जीबन में भी बहुत जादा ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी बहुत जादा डेवलटमेंट नहीं मिलेगी तो सीप की संख्या जितनी बढ़ेगी लाइप उतना ही साधारन और निचले अस्तर का हो जाता है और संख की संख्यां जितनी बढ़ेगी लाइब उतना ही अच्छा और उच अस्तर का होता है ति यह दोनों सुभ है और यह चिन्न आपको सबसे निचले अस्तर का चिन्न कालाता है जो आपके हतेली के गुन को कम कर देता है तो आज की अंक में हमने जाना कि हतेली में पर्थम परब पर बनने वाले चक्र संख और सीप के चिन्न के क्या परभाव पड़ते हैं जब भी हम किसी का भी हतेली देखते हैं तो केबल इन रेखाओं को देखकर हमें प्रडिक्ट नहीं करना चाहिए हतेली की परतेक की बनावट फिंगर्स की लंबाई बहुत महतपुर्न है हतेली की बनावट माउंस की उभार जो परबत है इसकी स्थिती कैसी है हतेली की रंगत कैसी है उसके बाद हम रेखाओं को देखें केबल रेखाओं को देखकर यदि हम प्रडिक्शन कर देंगे तो प्रकारी कर सकता है या इसके लाइफ में किस-किस प्रकार की चीजें हो सकती है आज के अंक में इतना ही मिलते हैं अगले अंक में धन्यवाद